Hello friends, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में आपको old Saree से अंब्रेला गाऊन की cutting एंड स्टिचिंग करना बताऊंगी। इस गाउन को बनाने के लिए मैंने सिंपल साड़ी और दो मीटर लाइनिंग का फैब्रिक लिया है। सबसे पहले हम लाइनिंग की कटिंग करेंगे। तो इसके लिए हमें कपड़े को चार भागों में कर लेना है। इस तरह शोल्डर का मार्जिन लगाएंगे। शोल्डर की लंबाई ले रही हूँ सात इंच पर, और जहाँ पे हमने शोल्डर की लंबाई ली है वहाँ से हम आर्महोल की लेंथ लेंगे सात इंच पर। यहाँ पर हमें एक बॉक्स बना लेना है। आर्महोल में गहराई देंगे। जितने भी आपकी आर्महोल की लंबाई हो उसको हमें हाफ करना है, और जहाँ से हमारा हाफ हुआ है वहाँ से हम गहराई दे देंगे। फ्रंट पार्ट में गहराई देंगे आधे इंच पर, अंदर की तरफ मार्जिन लगाएंगे आधे इंच पर और फ्रंट पार्ट में गहराई दे देंगे। इस तरह नेक का मार्जिन लगाएंगे। इस कुर्ती में हम बैक नेक डीप बनाएंगे। तो सबसे पहले हम फ्रंट के लिए मार्जिन लगाएंगे। फ्रंट की विड्थ ली है मैंने तीन इंच पर और डीप में भी तीन इंच ही रखा है। यहाँ पर हमें एक बॉक्स बना लेना है और बॉक्स बनाने के बाद नेक का शेप दे देंगे। इस तरह फिटिंग का मार्जिन लगाएंगे। फिटिंग में चेस्ट की लंबाई है बत्तीस इंच पर। बत्तीस का हमें यहाँ पर चौथा भाग लेना है। बत्तीस का चौथा भाग लेंगे आठ इंच पर और डेढ़ इंच यहाँ पर हम एक्स्ट्रा रखेंगे सिलाई मार्जिन के लिए। और कमर की लंबाई ली है सात इंच, यहाँ पर भी डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रख लेंगे। टॉप पार्ट की लेंथ ली है मैंने साढ़े पंद्रह इंच पर, एक इंच यहाँ पर हम एक्स्ट्रा रखेंगे और मार्जिन लगाने के बाद कटिंग कर देंगे। इस तरह हमें फ्रंट पार्ट की कटिंग कर लेनी है। फ्रंट पार्ट में हमने जो गहराई दी थी उसको कट करेंगे इस तरह। उसके बाद प्लेट का मार्जिन लगाएंगे। जितने भी आपकी कमर की विड्थ हो उसको हमें हाफ कर लेना है और हाफ करने के बाद वहाँ पे हम मार्जिन लगा देंगे। उस मार्जिन से हमें साढ़े पाँच इंच की दूरी पर ऊपर की तरफ मार्जिन लगा देना है और प्लेट का शेप दे देंगे इस तरह। और शेप देने के बाद इस मार्जिन को हमें दूसरी साइड नोट करना है, तो फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हम टैप कर देंगे।
और इन मार्जिनों को हम डार्क कर देंगे। उसके बाद बैक पार्ट की नेक को कट करेंगे। तो बैक पार्ट की डीप की लेंथ रख रही हूँ मैं आठ इंच पर। यहाँ पर आप कम ज़्यादा भी रख सकते हैं। आठ इंच पर मार्जिन लगा देंगे और यहाँ पर हमें एक बॉक्स बना लेना है। और बॉक्स बनाने के बाद नेक का शेप दे देंगे, cutting कर देंगे। इस तरह हमें नेक की cutting कर लेनी है। मैंने फैब्रिक की cutting करेंगे। मैंने फैब्रिक को हमें चार भागों में कर लेना है। जहाँ पे हमारे मेन फैब्रिक की फोल्ड साइड है वहाँ पे हम लाइनिंग की फोल्ड साइड रखेंगे। फोल्ड साइड के ऊपर फोल्ड साइड रखेंगे और आधा इंच नीचे की तरफ एक्स्ट्रा मार्जिन लगाएंगे। जिस तरह हमने लाइनिंग को कट किया था उसी के अकॉर्डिंग हमें मेन फैब्रिक को आधे इंच की दूरी पर एक्स्ट्रा मार्जिन रखते हुए cutting कर लेनी है। तो इस तरह हमें आधे इंच की दूरी पर एक्स्ट्रा मार्जिन रखते हुए cutting करनी है। उसके बाद बैक पार्ट के नेक को कट करेंगे। फोल्ड वाली साइड के ऊपर फोल्ड वाली साइड रख देंगे इस तरह और आधे इंच का मार्जिन छोड़ते हुए cutting कर लेंगे। इस तरह हमें मेन फैब्रिक की cutting कर लेनी है। बाजू की cutting करेंगे। सबसे पहले हम कपड़े को चार भागों में करेंगे इस तरह। बाजू की लेंथ रखी है मैंने सत्रह इंच पर, एक इंच यहाँ पर हम एक्स्ट्रा रखेंगे। कुर्ती में हमने आर्मोल की लंबाई सात इंच पे ली थी। यहाँ पर हम आर्मोल की लंबाई ढाई या तीन इंच एक्स्ट्रा रखेंगे। तो बाजू में आर्मोल की लंबाई रखी है मैंने साढ़े आठ इंच पर। जहाँ पे हमारे बाजू की खुली साइड है वहाँ पे हम नीचे की तरफ मार्जिन लगाएंगे ढाई इंच पर और इस मार्जिन तक हमें बाजू का शेप दे देना है इस तरह। नीचे से चौड़ाई ली है पाँच इंच पर, एक इंच एक्स्ट्रा रखेंगे। मार्जिन लगाने के बाद cutting कर देंगे।
इस तरह हमें बाजू की cutting कर लेनी है। टॉप पार्ट और बाजू की cutting होने के बाद जितना भी कपड़ा बचता है हमारा बॉटम पार्ट में आएगा। बॉटम पार्ट में मैंने ढाई मीटर फैब्रिक का यूज किया है। तो सबसे पहले हमें कपड़े को दो भागों में कर लेना है। किसी एक कोनों को उठाएंगे और ट्रायंगल शेप देंगे। इस तरह ट्रायंगल शेप दे देंगे। ट्रायंगल शेप देने के बाद कमर का मार्जिन लगाएंगे। यहाँ पर कमर की लंबाई है 28 इंच पर। 28 का हमें यहाँ पर चौथा भाग लेना है, क्योंकि यह कपड़ा चार भागों में है। 28 का चौथा भाग लेंगे 7 इंच पर और 1 इंच यहाँ पर हम एक्स्ट्रा रखेंगे सिलाई मार्जिन के लिए। यहाँ पर जो मार्जिन लगाना है हमें 8 इंच पर लगाना है। दोनों कोनों पे हमें 8 इंच पर मार्जिन लगा देना है। इस स्टेप को हमें कॉर्नर पे रख देना है और घुमाते हुए इस टेबल को मार्जिन लगा देना है। जहाँ पे हमने कमर का मार्जिन लगाया है वहाँ से हम बॉटम पार्ट की लेंथ लेंगे। तो बॉटम पार्ट की लेंथ ले रही हूँ मैं 34 इंच पर, जो 1 इंच नीचे की तरफ फोल्ड होगा और आधे इंच ऊपर की तरफ मार्जिन में आ जाएगा। टोटल जो बॉटम पार्ट बनकर तैयार होगा साढ़े बत्तीस इंच पर तैयार होगा। लेंथ आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी रख सकते हैं। इंच टेप को हमें कॉर्नर पे रख देना है और घुमाते हुए इंच टेबल को 34 इंच पर मार्जिन लगा देना है। कॉर्नर पे हम इंच टेबल को रखेंगे। और मार्जिन लगाने के बाद cutting कर देंगे। बॉटम पार्ट की cutting कर लेनी है। मेन फैब्रिक की cutting करने के बाद लाइनिंग की cutting करेंगे। सबसे पहले हम कपड़े को दो भागों में करेंगे। लाइनिंग की विड्थ है 40 इंच पर और इसकी लेंथ है 34 इंच पर। किसी एक कोने को उठाएंगे और ट्रायंगल शेप देंगे इस तरह। उसके बाद लाइनिंग के ऊपर हमें मेन फैब्रिक को रख देना है। जो मार्जिन कमर का हमने मेन फैब्रिक में लगाया है वही मार्जिन कमर का हमें लाइनिंग में लगाना है।
इस तरह बॉटम पार्ट की लेंथ लेंगे। बॉटम पार्ट की लेंथ ली है मैंने उनतीस इंच पर। लाइनिंग में हमें चार या पाँच इंच बॉटम पार्ट की लेंथ कम लेनी है, तो यहाँ पर उनतीस इंच पर मार्जिन लगा देना है। तो उनतीस इंच पर मार्जिन लगा देना है पूरे में। मार्जिन लगाने के बाद cutting कर देंगे। इस तरह हमें लाइनिंग की cutting कर लेनी है। लाइनिंग में हमारे दो पार्ट्स कम आए हैं, तो यहाँ पर हम जोड़ लगाएंगे। जो नीचे वाला फैब्रिक बचा था हमारा, उसका हम जोड़ लगाएंगे। नीचे वाले फैब्रिक को हमें आधे इंच की दूरी पर ऊपर की तरफ एक्स्ट्रा रखना है, वो हमारा सिलाई में आएगा। तो नीचे वाले फैब्रिक से हमें उंगलियों से महसूस करते हुए यहाँ पर गोलाई में मार्जिन लगा देना है इस तरह। और मार्जिन लगाने के बाद cutting कर देंगे। इस तरह हमें पार्ट्स कट कर लेने हैं। उसके बाद अटैच करेंगे। तो इस तरह हम रख देंगे। दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ रखनी है और रखते हुए सिलाई लगा देंगे। और इसी अकॉर्डिंग हम दूसरे जोड़ को अटैच करेंगे। इस तरह हमें दोनों पार्ट्स में जोड़ को अटैच कर लेना है। cutting करने के बाद स्टिचिंग करेंगे। सबसे पहले हम टॉप पार्ट को तैयार करेंगे। तो इसके लिए हमें मेन फैब्रिक के ऊपर लाइनिंग को रख देना है और रखने के बाद नेक पर सिलाई लगा देंगे। इस तरह हमें सिलाई लगा देनी है। और सिलाई लगाने के बाद यहाँ पर हम छोटे छोटे कट लगा देंगे। कट लगाने के बाद लाइनिंग को सीधी साइड की तरफ करेंगे इस तरह और नेक पर टॉप स्टिच लगा देंगे। इस तरह हमें सिलाई लगा देनी है। सिलाई लगाने के बाद मैंने फैब्रिक और लाइनिंग को एक दूसरे से अटैच कर लेंगे। तो इसके लिए हमें टॉप पार्ट में चारों ओर सिलाई लगा देनी है।
मेन फैब्रिक का जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको हम हटा देंगे। इस तरह हमें सिलाई लगा देनी है और सिलाई लगाने के बाद हमने जो टच पॉइंट का मार्जिन लगाया था उसको हमें इस तरह उठाना है और मार्जिन तक सिलाई लगा देनी है। इस तरह हमें टच पॉइंट पर सिलाई लगा देनी है। लेस को अटैच करेंगे तो सबसे पहले हम टॉप पार्ट को सेंटर से फोल्ड करेंगे और सेंटर ले लेंगे। इस तरह हमें सेंटर ले लेना है। लेस के कॉर्नर को हमें आधे इंच की दूरी पर ऊपर से फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देनी है। जहाँ पे हमने सेंटर लगाया था वहाँ पे हम इस तरह लेस को रख देंगे। सेंटर के पास में लेस को रख देना है और रखते हुए सिलाई लगा देनी है। इस तरह। और इससे अकॉर्डिंग हम दूसरी लेस को अटैच करेंगे। सेंटर के पास में लेस को रख देंगे और सिलाई लगा देंगे। लेस को अटैच करने के बाद लेस के कॉर्नर को आधे इंच की दूरी पर अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा देंगे पूरे में। और इसी अकॉर्डिंग हम दूसरी लेस को तैयार करेंगे। इस तरह हमें लेस को अटैच कर लेना है। जिस तरह हमने फ्रंट पार्ट में लाइनिंग को अटैच किया था उसी अकॉर्डिंग हमें बैक पार्ट में भी लाइनिंग को अटैच कर देना है। शोल्डर को अटैच करेंगे तो फ्रंट पार्ट के ऊपर बैक पार्ट को हम सीधी साइड की तरफ रख देंगे। दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ रखते हुए सिलाई लगा देंगे। इस तरह हमें शोल्डर को अटैच कर लेना है। बाजू को अटैच करेंगे, टॉप पार्ट को सीधी साइड की तरफ रख देंगे और इस तरह बाजू को हमें रख देना है और सिलाई लगा देनी है। एक इंच की दूरी पर नीचे से फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा देंगे और इसी अकॉर्डिंग हम दूसरी बाजू को स्टिच करेंगे। तो इस तरह हमें दोनों बाजू को स्टिच कर देना है। बाजू में लेस लगाएंगे। जहाँ पे हमने सिलाई लगाई थी वहाँ पे हमें लेस को रख देना है और लेस के दोनों कॉर्नरों पे हमें सिलाई लगा देनी है। और इसी के अकॉर्डिंग हम दूसरी बाजू में लेस को अटैच करेंगे। मेन फैब्रिक में लाइनिंग को अटैच करेंगे। मेन फैब्रिक के ऊपर लाइनिंग को रख देंगे और रखते हुए सिलाई लगा देंगे। और इसी अकॉर्डिंग हम दूसरे पार्ट को तैयार करेंगे। इस तरह हमें दोनों पार्टों में लाइनिंग को अटैच कर लेना है। लाइनिंग को अटैच करने के बाद बॉटम पार्ट को सीधी साइड की तरफ करेंगे। बॉटम पार्ट को हमें सीधी साइड की तरफ रख लेना है और कुर्ती को भी इसके ऊपर हमें सीधी साइड की तरफ रखना है। दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ रखेंगे और रखते हुए कॉर्नर से कॉर्नर मिलाएंगे और सिलाई लगा देंगे। और इसी अकॉर्डिंग हम बैक पार्ट को तैयार करेंगे। इस तरह हमें फ्रंट और बैक दोनों पार्टों को तैयार कर लेना है। तो सबसे पहले हमें लाइनिंग को आधे इंच की दूरी पर डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देनी है दोनों पार्टों में। इस तरह हमें लाइनिंग के दोनों पार्टों को आधे इंच की दूरी पर डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देनी है। उसके बाद फिटिंग में मार्जिन लगाएंगे। जितने भी आपकी टॉप पार्ट की लेंथ हो उसको हमें हाफ कर लेना है और जहाँ से हमारा हाफ हुआ है वहाँ पे हम सेंटर लगा देंगे। तो यहाँ पर चेस्ट की लंबाई है बत्तीस इंच पर, तो एक पार्ट में मार्जिन हमारा सोलह इंच पर लगेगा। तो आठ इंच इस साइड और आठ इंच उस साइड मार्जिन लगा देना है और कमर का मार्जिन लगाना है सात इंच इस साइड और सात इंच उस साइड मार्जिन लगा देना है। मार्जिन लगाने के बाद यहाँ पर हम फिटिंग का शेप दे देंगे।
और शेप देने के बाद मार्जिन के ऊपर सिलाई लगा देंगे। लाइनिंग और मेन फैब्रिक के हमें कॉर्नर से कॉर्नर मिलाने हैं। इस तरह चारों के कॉर्नर से कॉर्नर मिलाने हैं और नीचे बॉटम तक सिलाई लगा देनी है। इस तरह हमें फिटिंग और मेन फैब्रिक के बॉटम को एक इंच की दूरी पर डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देनी है पूरे में। और बैक नेक में हम फैब्रिक लटकन का यूज करेंगे। अगर आप फैब्रिक लटकन वाली वीडियो देखना चाहते हैं, उसकी लिंक मैं एंड स्क्रीन में दे दूंगी। मेरी जो frock है।